Welcome to Current Shiksha. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। आज इस वीडियो में हम World Geography की यहाँ पर दूसरी क्लास करने वाले हैं, जिसमें हम ब्रह्मांड और सौरमंडल से संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट्स को कवर करने वाले हैं। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसके अलावा इसका पी डी एफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप लोगों ने पहली वाली क्लास नहीं देखा है तो आप लोग उसको भी देखिए, क्योंकि इस क्लास में उसी के आगे से यहाँ पर बताया जाएगा। सबसे पहले आज हम देखने वाले हैं moon के बारे में। moon क्या है? तो जो हमारा moon है ये पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है। जो पृथ्वी है इसका एकमात्र सैटेलाइट moon है। यहाँ पर चंद्रमा की सतह और आंतरिक संरचना का अध्ययन जो है ये सेलेनोलॉजी कहलाता है। moon को यहाँ पर जीवाश्म ग्रह भी कहा जाता है। पृथ्वी का परिक्रमण यानी कि rotation जो हमारा चांद है ये सत्ताईस दिन और आठ घंटे में कंप्लीट करता है। बात करें द्रव्यमान की तो moon का जो द्रव्यमान यानी कि मास है वो पृथ्वी के एक बटे आठ है। यहाँ पर जो चंद्रमा का द्रव्यमान यानी कि मास है वो पृथ्वी के एक बटे आठ है। बात करें गुरुत्वाकर्षण की तो यहाँ पर जो moon का गुरुत्वाकर्षण है ये पृथ्वी का एक बटा छः है। आप लोग इसको ध्यान रखें। इसके अलावा moon और पृथ्वी के बीच में जो औसत दूरी है वो है तीन पॉइंट एट फोर लाख किलोमीटर। नेक्स्ट है वह स्थिति जहां दूरी चांद और moon के बीच में होती है, चांद और earth के बीच में यहाँ पर जो दूरी जो सबसे ज़्यादा है वो उसको कहते हैं एपोजी। और वह स्थिति जहाँ पर moon और earth के बीच में सबसे कम दूरी होती है उसको कहते हैं पेरोजी। ये पॉइंट एग्जाम में पूछता है कि वो उसको क्या कहते हैं जो चांद और earth के बीच में सबसे ज़्यादा दूरी होती है, तो उसको यहाँ पर एपोजी कहते हैं। और सबसे कम दूरी जब चांद और earth के बीच में होती है तो उसको पेरोजी कहते हैं। बात करें moon की तो यहाँ पर अगर पूरा चांद यहाँ पर दिखाई देता है तो उसको पूर्णिमा यानी कि फुल moon कहा जाता है। अगर यहाँ पर पूरा moon यहाँ पर पूरा moon दिखाई ना दे तो उसको अमावस्या कहते हैं। नेक्स्ट है अगर एक माह में दो पूर्णिमा हो तो दूसरी पूर्णिमा को ब्लू moon कहा जाता है। नेक्स्ट है अब हाल ही में भारत ने जो chandrayaan three भेजा है तो उससे संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन आ सकता है। चांद को यहाँ पर हम डिस्कस कर रहे हैं तो यहाँ पर चंद्रयान जो मिशन है इनके बारे में भी देख लेते हैं। तो भारत ने अब तक जो तीन चंद्रयान मिशन भेजे हैं, पहला वाला जो चंद्रयान मिशन था उसमें यहाँ पर इसको P S L V C eleven rocket से लॉन्च किया गया था और यह एक ऑर्बिटर मिशन था। इसमें केवल चांद की कक्षा में घूमना इसका उद्देश्य था। दूसरा वाला जो चंद्रयान मिशन था इसको दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च किया गया था। इसके अंदर ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर भी शामिल थे। इसको भेजा गया था G S L V M K three rocket के द्वारा। और जो chandrayaan two है ये चांद की सतह पर क्रैश लैंडिंग कर गया था और ये सफल नहीं हुआ था।
अब हम chandrayaan three के बारे में कुछ पॉइंट है वहाँ उसको देख लेते हैं। तो चंद्रयान जो थ्री है इसको चौदह जुलाई दो हज़ार तेईस को लॉन्च किया गया था। chandrayaan three को launch L V M three M four rocket के द्वारा किया गया है। यहाँ पर जो लैंडर है उसका नाम विक्रम है और रोवर प्रज्ञान है इसका नाम। यहाँ पर लैंडर और रोवर भेजे गए थे। दूसरे वाले में ऑर्बिटर, लैंडर और रोवर तीन चीज़ें भेजी गई थी, लेकिन chandrayaan three में लैंडर और रोवर सिर्फ भेजा गया है। जो चंद्रयान टू का ऑर्बिटर था उसको यहाँ पर यूज किया गया था। तेईस अगस्त को साउथ पोल पर भारत जो है पहला देश बना था, इसने चंद्रमा की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग की थी। और चांद पर लैंडिंग करने वाला भारत चौथा देश बना है यू एस ए, रशिया और चाइना के बाद। तेईस अगस्त को यहाँ पर साउथ पोल पर chandrayaan three ने chandrayaan three ने लैंडिंग किया था। तो अब भारत सरकार ने तेईस अगस्त को यहाँ पर राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की शुरुआत की है। और जहाँ पर सॉफ्ट लैंडिंग किया था उस जगह को अब शिव शक्ति पॉइंट के नाम से जाना जाएगा। इसके अलावा तीसरा पॉइंट ये है कि जहाँ पर चंद्रयान टू ने क्रैश लैंडिंग किया था उस स्थान को अब तिरंगा पॉइंट कहा जाएगा। जब हमारा chandrayaan three पहुंचने वाला था उसके दो तीन दिन पहले रूस ने एक मिशन लॉन्च किया था, लूना पच्चीस मिशन। ये भी साउथ पोल पर लैंडिंग करने वाला था, लेकिन ये असफल हो गया था। आगे देखते हैं, चांद पर लैंड होने वाला पहला मानव युक्त मिशन जो है इसको भेजा था यू एस ए ने जुलाई नाइनटीन सिक्सटी नाइन में। उसका नाम था अपोलो इलेवन। इसके द्वारा यहाँ पर मनुष्य को पहली बार भेजा गया था चांद की सतह पर। तो यहाँ पर सबसे पहले जिन्होंने चांद पर उतरे थे वो थे नील आर्मस्ट्रांग। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ जाता है कि चांद की सतह पर पहला कदम किसने रखा था, तो ये नील आर्मस्ट्रांग है। दूसरा कदम किसने रखा था, तो दूसरा भी इन्होंने ही रखा था। नेक्स्ट है आर्टेमिस मिशन, जो कि नासा का है और नासा यू एस ए की स्पेस एजेंसी है। चांद पर भेजा गया मानवयुक्त मिशन है आर्टेमिस मिशन। इसके तहत क्रिस्टियाना कोच जो हैं पहली महिला जो हैं ये चांद पर जाने वाली हैं। अब हम बात कर लेते हैं प्लैनेट्स के बारे में। पिछली क्लास में हमने कुछ कंप्लीट किए थे, अब जो बचे हुए थे उनको हम यहाँ पर कंप्लीट करने वाले हैं। मार्स यानी कि मंगल ग्रह, इसको लाल ग्रह भी कहते हैं। छह सौ सत्तासी दिन में सूर्य की परिक्रमा यानी कि रेवोल्यूशन ये कर लेता है। निक्स ओलंपिया यहाँ पर पाया जाता है और ये मंगल ग्रह का सर्वोच्च स्थान है। निक्स ओलंपिया जो है ये माउंट एवरेस्ट से तीन गुना ऊंचाई पर स्थित है।
मंगल ग्रह के दो उपग्रह हैं, फोबोस और डीमोस, यहाँ पर इसके उपग्रह हैं। भारत ने मंगलयान मिशन को P S L V C twenty five rocket से भेजा था और यह एक ऑर्बिटर मिशन था। इसमें एक ऑर्बिटर गया था, वो जो मंगल ग्रह है इसके चारों तरफ परिक्रमा कर रहा था। और भारत पहला देश बना था जो कि पहले प्रयास में यहाँ पर मंगल ग्रह का यहाँ पर ऑर्बिटर करने लगा था। पहला मिशन जो भारत का था ये पहला ही सफल हो गया था। नेक्स्ट है बृहस्पति ग्रह के बारे में देखते हैं। बृहस्पति ग्रह यानी कि जुपिटर, ये सबसे बड़ा ग्रह है और ये सूर्य का परिक्रमण ग्यारह पॉइंट नौ वर्ष में कंप्लीट करता है। बृहस्पति के उपग्रह हैं प्रमुख जो है वो दो हैं, गैनीमीड और यूरोपा। यहाँ पर गैनीमीड और यूरोपा इसके दो उपग्रह हैं, ये एग्जाम में पूछ लेता है। गैनीमीड जो उपग्रह है ये सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। बृहस्पति ग्रह का फास्टेस्ट rotation होता है। अब बात कर लेते हैं शनि यानी कि सैटर्न की। तो शनि को यहाँ पर इसके जो रिंग प्लैनेट कहते हैं, क्योंकि इसके चारों तरफ रिंग होती हैं तो इसको रिंग प्लैनेट भी शनि को यानी कि सैटर्न को कहा जाता है। और ये अपना रिवोल्यूशन जो है उनतीस पॉइंट पाँच वर्ष में कंप्लीट करता है और इसका जो घनत्व है ये पूरे सौरमंडल में सबसे न्यूनतम है। उपग्रह की बात करें तो शनि के, तो इसके उपग्रह है टाइटन और ये सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। शनि के जो है सबसे ज़्यादा उपग्रह भी हैं, आप लोग इसको ध्यान रखें। सबसे यहाँ पर दूसरा जो सबसे बड़ा उपग्रह है सौरमंडल का वो टाइटन है, जो कि शनि का उपग्रह है। नेक्स्ट है, अब देखते हैं अरुण यानी कि यूरेनस के बारे में। इसकी खोज सत्रह सौ इक्यावन में विलियम हर्शल के द्वारा की गई थी। यूरेनस को लेटा हुआ ग्रह भी कहा जाता है और ये ईस्ट टू वेस्ट rotation करता है। तो आप लोगों को पता ही होगा यू और वी जो हैं ये ईस्ट टू वेस्ट rotation करते हैं, बाकी जो ग्रह हैं वो वेस्ट टू ईस्ट rotation करते हैं। अब बात करते हैं वरुण यानी कि नेपच्यून की। तो इसकी खोज जोहान गाले के द्वारा की गई थी और यहाँ पर सूर्य के चारों ओर ये एक सौ पैंसठ वर्ष में परिक्रमा करता है। सौरमंडल का सबसे ठंडा ग्रह वरुण यानी कि नेपच्यून है। मीथेन यहाँ पर पाई जाती है, इसके कारण इसको जो है ये हरा दिखाई देता है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर प्लूटो की। तो प्लूटो की खोज जो कि उन्नीस सौ तीस में ट्रामबैंक के द्वारा की गई थी, इन्होंने इसकी खोज किया था। चौबीस अगस्त दो हज़ार छह को I A U International Astronomical Union का सम्मेलन होता है प्राग चेक रिपब्लिक में। यहाँ पर प्लूटो को, यानी कि प्लूटो जो है वरुण ग्रह की कक्षा की ओवरलैपिंग कर रहा है, इसलिए यह बौना ग्रह है। इसको यहाँ पर बौना ग्रह घोषित कर दिया गया था क्योंकि ये वरुण ग्रह जो है इसकी जो कक्षा है इसकी ओवरलैपिंग कर रहा था, इस, इसलिए इसको यहाँ पर बौना ग्रह घोषित किया गया था प्राग चेक रिपब्लिक में दो हज़ार छह में। पहले ये प्लेनेट था लेकिन अब ये डॉर्फ प्लेनेट है, यानी कि बौना ग्रह इसको घोषित किया गया है। प्रकाश वर्ष और पार्सेक यहाँ पर दूरी के मात्रक हैं। पार्सेक जो है ये दूरी का सबसे बड़ा मात्रक होता है, ये पॉइंट आप लोग ध्यान रखें। यहाँ पर earth के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इनको देख लेते हैं। earth की जो उत्पत्ति यानी कि पृथ्वी की उत्पत्ति है ये चार पॉइंट छह अरब वर्ष पहले हुई है। यहाँ पर औसत घनत्व जो earth का है वो है पाँच पॉइंट पाँच ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। earth का जो रेडियस है वो है लगभग six thousand three hundred seventy one kilometre, यहाँ पर इसका लगभग रेडियस हो जाता है। आकार की बात करें earth की तो इसका जो आकार है वो ज्वाइड टाइप का है, यहाँ पर गोल बिल्कुल नहीं है, ये स्फेरिकल टाइप का इसका यहाँ पर आकार होता है और ये इसको कहते हैं ज्वाइड। rotation जो है इसकी बात कर लेते हैं क्या होता है और रेवोल्यूशन क्या होता है। बात करें rotation की तो अपने अक्ष पर घूर्णन जो ग्रह करते हैं उसको rotation कहते हैं। और यहाँ पर इसके द्वारा जो पृथ्वी है जो rotation जब करती है तो यहाँ पर टाइम लेती है तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड का। यहाँ पर earth जो है ये rotation अपने अक्ष अक्ष पर करने के लिए यहाँ पर ये टाइम लेती है तेईस घंटे छप्पन मिनट और चार सेकंड का, जिसके द्वारा डे और नाइट, दिन और रात rotation के द्वारा होते हैं। ये क्वेश्चन भी पूछता है कि दिन और रात किस क्रिया के द्वारा होते हैं, तो ये rotation के द्वारा होते हैं। पृथ्वी अपनी कक्षा पर घूमती है उसी के द्वारा दिन और रात होते हैं। अब बात कर लेते हैं रेवोल्यूशन की। रेवोल्यूशन यहाँ पर सूर्य के चारों ओर घूमना, इसका मतलब है सूर्य के चारों ओर घूमना, और पृथ्वी जो है सूर्य के चारों ओर तीन सौ पैंसठ दिन और छः घंटे में कंप्लीट कर लेती है। इसके द्वारा क्या होता है, इसके द्वारा ऋतु परिवर्तन यानी कि यहाँ पर क्लाइमेट चेंज और मौसम जो है ये परिवर्तन जो होता है ये रेवोल्यूशन के द्वारा ही होता है, तो आप लोग इसको ध्यान रखें। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो कि एग्जाम में बहुत पूछता है, तो आप लोग इसको ध्यान रखें। यहाँ पर सन हमारा बीच में है और इसके यहाँ पर earth हो गई, ये भी यहाँ पर earth है, ये गोल गोल घूम रही है, आप लोग ध्यान रखें। यहाँ पर earth और सन यानी कि सूर्य और पृथ्वी के बीच में मैक्सिमम दूरी जो होती है वो है लगभग पंद्रह पॉइंट इक्कीस करोड़ किलोमीटर, और ऐसी स्थिति चार जुलाई को होती है जिसको हम लोग एपिहीलियन कहते हैं। ये क्वेश्चन बहुत एग्जाम में पूछता है कि जब सूर्य पृथ्वी से सबसे ज़्यादा दूर होता है तो उस कंडीशन को क्या कहते हैं, तो उसको यहाँ पर एपिहीलियन कहते हैं, और ये ऐसी कंडीशन चार जुलाई को होती है। नेक्स्ट है, अब यहाँ पर देखो यहाँ पर दूरी कम है, सन और earth के बीच में दूरी कम है, तो यहाँ पर जो दूरी है वो लगभग है चौदह पॉइंट सत्तर करोड़ किलोमीटर और ऐसी स्थिति तीन जनवरी को होती है और ये सबसे कम दूरी है तीन जनवरी को। इस कंडीशन को प्रीहीलियन कहा जाता है। ये पॉइंट आप लोग नोट कर लें। प्रीहीलियन मतलब कि और पास में दूरी जब earth और सन के बीच में होती है तो उसको प्रीहीलियन कहते हैं और ऐसी कंडीशन तीन जनवरी को आती है। नेक्स्ट है, अब ये फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं कि सन बीच में रखा हुआ है और यहाँ पर हमारी earth है, ये भी यहाँ पर earth है, ये यहाँ पर earth और ये भी rotation कर रहा है। अब आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ से जो लाइनें हैं, ये हमारा बीच वाली लाइन जो ये है इक्वेटर, आप मान लो यहाँ पर ये इक्वेटर है ज़ीरो डिग्री। तो सन से यहाँ पर जो रेज हैं वो earth पर पड़ रही हैं डायरेक्ट, यहाँ पर परपेंडिकुलर यहाँ पर इसके ऊपर earth पर रेज पड़ रही हैं। तो ऐसी कंडीशन जब आती है तो इसको यहाँ पर विषुव यानी कि Equinox कहा जाता है। और जब ऐसा कंडीशन आता है तो दिन और रात जो हैं ये बराबर होते हैं पृथ्वी पर। तो ऐसी कंडीशन कब आती है Equinox की? तो Equinox यानी कि विषुव की कंडीशन तेईस सितंबर और यहाँ पर इक्कीस मार्च को आती है। इस दिन दिन और रात जो हैं ये सेम होते हैं पृथ्वी पर। दिन और रात कब सेम होते हैं? तेईस सितंबर और इक्कीस मार्च को। ये आप लोग ध्यान रखें। दूसरी कंडीशन यहाँ पे क्या है, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे कि सन की रेज जो earth पे पड़ रही हैं थोड़ा सा घूमी हुई हैं और ये क्या है, हमारा earth जो है थोड़ा सा घूमी हुई है, आप लोग देख पा रहे होंगे। तेईस बटा हाफ नॉर्थ कर्क रेखा है और इधर क्या है मकर रेखा, यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, यहाँ पर मकर रेखा है और तेईस डिग्री साउथ है। यहाँ पर सूर्य जो है कर्क रेखा के लंबवत यहाँ पर है और जिसको हम summer solstice कहते हैं और ऐसी कंडीशन इक्कीस जून को होती है। इस दिन उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। इसी दिन इक्कीस जून को ही हम लोग अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाते हैं। योग दिवस मनाने की शुरुआत जो है इक्कीस जून दो हज़ार पंद्रह से हुई थी। दो हज़ार तेईस के लिए इसकी थीम वसुधैव कुटुंबकम के लिए योग रखी गई है। तो आप लोग समझ पा रहे होंगे कि इक्कीस जून को यहाँ पर उत्तरी गोलार्ध यानी कि नॉर्थ हेमिस्फीयर में सबसे बड़ा दिन होता है। अब यहाँ पर देख लेते हैं और इसको कहते हैं summer solstice. बाईस दिसंबर की कंडीशन देख लीजिए। यहाँ पर क्या है, मकर रेखा पर जो सन है ये लंबवत है, आप लोग देख पा रहे होंगे।
तो इसको कहते हैं winter solstice. और ऐसी कंडीशन बाईस दिसंबर को होती है। और यहाँ पर जब ऐसा होता है तो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है और उत्तर उत्तरी गोलार्ध में जब यहाँ पर सबसे बड़ा दिन होगा तो उत्तरी गोलार्ध में क्या होगा, सबसे बड़ी रात भी हो जाएगी, क्योंकि दिन यहाँ सबसे बड़ा है तो अपोजिट हो जाएगा इधर, तो यहाँ पर सबसे बड़ी रात होती है। और ऐसा होता है बाईस दिसंबर को, इसको winter solstice कहा जाता है। नेक्स्ट है, यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, वो आप लोग देख लो। सदर्न हेमिस्फीयर और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, जिसको हम एस एच और एन एच से डिनोट कर रहे हैं, जिसमें यहाँ पर longest day in northern hemisphere यहाँ पर कब होगा, इक्कीस जून को, पहले भी आपको बता चुके हैं, इसी दिन योग दिवस मनाते हैं। Shortest day in northern hemisphere बाईस दिसंबर को, मतलब सबसे छोटा दिन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में बाईस दिसंबर को होता है। और इक्वल डे और इक्वल नाइट कहाँ पर, नॉर्थ हेमिस्फीयर और साउथ हेमिस्फीयर में कब होगा, इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को, ये तो सेम है दोनों में। लॉन्गेस्ट डे मतलब सबसे बड़ा दिन इन सदर्न हेमिस्फीयर बाईस दिसंबर को है और shortest day in southern hemisphere इक्कीस जून को है। आप लोग देख पा रहे होंगे कि इसमें अपोजिट है, जैसे कि यहाँ पर इक्कीस जून को यहाँ पर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सबसे बड़ा दिन होता है, तो यहाँ पर इक्कीस जून को सदर्न हेमिस्फीयर पे सबसे छोटा दिन होगा। और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर पे जब सबसे छोटा दिन होता है तो यहाँ पर सदर्न हेमिस्फीयर में सबसे बड़ा दिन होगा। तो ये आप लोग जान गए होंगे। अगली वीडियो में हम यहाँ पर earth की संरचना, उससे संबंधित महत्वपूर्ण पॉइंट्स को देखने वाले हैं। अगर आप लोग को वीडियो अच्छी लगी हो, अगर आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। इसके अलावा इसका पी डी एफ आप लोग को टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कंप्लीट देखें, जिससे आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें। धन्यवाद। जय हिंद।